ढाई साल से जवारी रूस यूप्रेइन युद्द का फैसला अब आने ही वाला है पुतिन ने सेना को वो हुकम सुनाया है जो यूप्रेइन की फॉंच काप उठी है रूस के 30,08,000 जवानों के विशाल सेना के साथ पुतिन यूप्रेइन पर चढाई करेंगे और जलन्सकी के लिए पोतर ने चक्र व्यू रच दिया है यह रेपोर्ट देखें लड़ाई की लप्टों में जलते ही उक्रेन के लिए बहुत बूरी खबर है जलन्सकी के लिए पोती ने चक्र वी रच दिया ठाई साल से जारी युद्ध का फैसला अब आने ही वाला है पुतिन ने सेना को वो हुक्म सुनाया है कि उक्रेन की फौज कांप गई है रूस के राष्ट्रपती पुतिन ने एक डिक्री जारी की है आसान भाशा में कहीं तो आदेश जिसमें कहा गया है कि देश के सहशस्त्र वलों में जवानों की संख्या 23,89,130 कर दी जाए इसमें 15,00,000 एक्ट्री मिलिटरी पसनल भी होंगे पुरी दुनिया में पुतिन के इस फैसले की चर्चा हो रही है डिटेल देखें उसके पहले इस खबर को सिर्फ 4 पॉइंट में समझ लिचे अब लंबा नहीं खिचेगा रूस युक्रीन युद्थ 28 दिसंबर तक रूस युक्रीन जंग का फैसला पक्का पुतिन का रूस की आर्मी को लेकर बहुत बड़ा फैसला 23,80,000 की विशाल सेना के साथ पुतिन करेंगे युक्रीन पर चढ़ाई पुतिन बनाने जा रहे हैं चीन के बाद दुनिया की सबसे बड़ी आर्मी रूस एक बार फिर अपनी सेना में इजाफा करने जा रहा है CNN की रिपोर्ट के मताबिक राश्रपती पुतिन ने रूस में सैनीकों की संख्या बढ़ाने का ओर्डर जारी कर दिया है ओर्डर के मताबिक रूस की सेना में एक लाग ऐसी हजार सैनीकों की भर्टी की जाएगी इसे रूस की आर्मी में कुल सैने कर्मियों की संख्या लगभग तेईस लाग ऐसी हजार हो जाएगी इसमें एक्टिव सैनीकों की संख्या बंद्रा लाग होगी पुतिन को सेनिकों की संख्या बढ़ाने का फैसला क्यों लेना पड़ा? क्या सिर्फ युक्रेन जंग के लिए पुतिन ने इतना बड़ा फैसला लिया है? या 32 नेटो देशों से 61 टकरानी की एक्षा के साथ पुतिन ने फौज की तादाद बढ़ाने का निड़ने लिया है? सवाल तो ये भी है कि जब कहा जा रहा है कि युद्ध हाई टेक हैं जहां डोन फाइट कर रहे हैं टेकनलोजी से हारिया जीत तैह होगी वहां सेनिकों की संख्या बढ़ाने का फैसला पुतिन ने क्यों लिया? इसकी डिटेल आपको आगे दिखाएंगे अभी ग्राफिक्स के जरीए कुछ आंकडे दिखे कि पुतिन सेना की संख्या बढ़ाते हैं तो रूस कहां से कहां पहुँच जाएगा? इटरनेशनल इस्टिट्इट आफ एस्ट्रीजिक स्टूडिज यानि आ इइए एसस के मताबिक चीन के पास खरीब 20 लाग एक्टिव सेने कर्मी है भारत के पास खरीब 14 लाग एक्टिव और अमेरिका के पास 13 लाग एक्टिव सेने कर्मी है रूस 1,8,000 नएा सेनिकोंकी तो एक्टिव सेन्य कर्मियों की संख्या के लिहाद से वो जीन के बाद नमबर दो का देश बन जाएगा रूस के फरवरी दो हजार बाइस में युक्रेन पर हमले के बाद से फुति ने तीसरी बार सेना के रैंकों का विस्तार किया है ये तब हुआ है जब रूस की सेना पुरवी उक्रेन के कुछ हिस्सों में आगे बढ़ रही है और उक्रेन की सेना को अपने कुर्सक शेत्र से बाहर निकालने की कोशिश कर रही है रूस की संसत के निचने सदन की रक्षा समीती के अध्यक्ष आंद्रेई कार्थ पोलो के मुताबिक सक्रिय सैनिकों की संख्या में विर्धी सरशस्त्र बलो के आकार को बढ़ाने की योजना का हिसा है रूस के उतरपश्र में सुरक्षा सुनेशित करने के लिए नई सैने इकाया बनाने की जरूरत है क्योंकि यहां फिल्लेंड के साथ हमारी सीमा लगती है जो नैटो में शाविट हो गया है रूस दुनिया का ऐसा देश है जिसकी सीमा दुनिया के सबसे ज़्यादा 18 देशों से लगती है इन में से किवल आठ ही पूर्व सोवियत संग का हिस्सा रहे हैं रूस की सीमा पर फिल्लेंड ही नहीं पोलाएंड छोटे छोटे देश जैसे लिथुवानिया एस्टोनिया और लाट्विया जैसे देश नैटो के मिंबर हैं और यूक्रेन नैटो में एंट्री के लिए पूतिन से जंग तक लड़ा है इन देशों से जंग होती है तो जीतने के लिए लाजमी है रूस को बड़ी फौज की जरूरत है लेकिन यूक्रेन युद्ध में रूस के सैनिकों की जिस अस्तर पर मौत हुई है उसे पुतिन को नई भरती की जरूरत पढ़गी दिख रही है रूस की सेनाएं इस समय पुर्वी यूक्रेन से सची एक हजार किलो मिटर लंबी सीमा की सुरक्षा में लगी है यूक्रेन के सैनिकों और उनके साथ मिलकर लड़ रहे नैटों के जवानों का पीछा करने में लगी है दावा किया जा रहा है कि जंग में रूस के खरीब दो लाग सैनिकों की मौत हुई है यही नहीं खरीब चालिस हजार सैनिक जखमी हो चुके है यही कारण है कि फरवरी 2022 में यूक्रेन जंग के शुरुआत होने के बाद ये तीसरी बार है जब पुतिन ने सैना का आकार बढ़ाया है पुतिन ने अगस्त दो हजार बाइस में एक लाग सैनिकों की संख्या बढ़ाने का आदेश दिया था इसे रूस की सेना में कुल सैनिकों की संख्या 20 लाग से जादा हो गई थी इसमें 11,5 लाग एक्टिव सैनिक थे इसके बाद दिसंबर 2022 में रूस की सेना में 1,70,000 और सैनिक बढ़ाये गए इसे कुल एक्टिव आर्मी 13,02,000 हो गई और अब तीसरी बार सेना काकार बढ़ाने से एक्टिव सैनिकों की संख्या 15,00,000 हो जाएगी नए सैनिकों की भरती दिसंबर में होगी रिपोर्ट के मताबक सैनिकों की संख्या बढ़ाने का पुतिन का ये आदेश इसलिए भी एहम है क्योंकि पिछले महीने रूस के कुर्सक शेतर में यूकरेन की सेना खुस गई थी यूकरेन ने रूस के खरीब 1175 वर किलोमीचर इलाके पर खबजा कर लिया था दूसरे विश्व युद्ध के बाद ये पहली बार था जब रूस ने इतनी जमीन गवाई अब रूस ने अपने जमीन वापस हासिल करने की कोशिश तेज कर दी है रिपोर्ट्स के मुताविक पिछले हफ़ते रूस और यूकरीन की सेना के बीच कुर्स के कई इलाकों में संग्राम छीडा इस बीच रूस ने पुर्वी डॉन्बास इलाके के शहर पकरस्क पर खबजा करने के लिए हमले बढ़ा दिये बुला दो पवड़ गलुव को मसिर्षक वा त्रवाला रозмовा ना पचात कु द्ना श्चोई नहीं गवरिला जिम जा पीसुम्काम द्ना व्जे बीशी सोटनी बई वीव इद पचात की दोबी नैबीशी कुराहिव्स्की नाप्रामा पकरोव्स्की पुतिन जंग तो जलन्सकी से लड़ हैं लेकिन ये जंग जीत जाते हैं तो इसका असर विश्रो ब्यापी होगा दूर तक और देर तक असर दिखाएगा क्योंकि जमीन पर रूस के फौज के सामने भले ही उकरेन के सैनिक खड़े हों इन सैनिकों के पास हथियार नैटो देशों के हैं मिसाइले एंटी एयर डिफेंस सिस्टम टैंक जोन सब पश्रमी देशों से मिले हैं लिहाजा पुतिन के लिए असली चुनौती जलन्सकी नह को सोचना नहीं पड़े पुतिन नए सैनिकों की भरती करके यही कर रहे हैं और इसका नतीजा होगा कि रूस सैनिकों की संख्या में दुनिया में नंबर दो का देश बन जाएगा इस वक्त दुनिया में सबसे बड़ी सेना चीन की है जिसके पास 20,35,000 की एक्टिव आर्मी है दूसरे नंबर पर भारत है जिसके पास 14,56,000 एक्टिव आर्मी है तीसरे नंबर पर अमेरिका है जिसके पास 13,28,000 की एक्टिव आर्मी है चौथे नंबर पर रूस है जिसके एक्टिव आर्मी है 13,20,000 पांचवे नमबर पर उत्तर कोरिया है जिसके एक्टिव आर्मी है 13,20,000 एक्टिव आर्मी के लिहाद से छठा बड़ा देश इस वक्त युक्रेन है जिसकी संख्या 9,00,000 है साथवे नमबर पर है पाकिस्तान जिसके पास 6,54,000 की एक्टिव आर्मी है आठवा नमबर है इरान का जिसके पास 6,54,000 की एक्टिव आर्मी है एक्टिव आर्मी में 6,00,000 सेनिकों के साथ दक्षन कोरिया नमबर 9 पर है और दसवे स्थान पर है वियतनाम जिसके पास 6,00,000 क सेनिक शम्ता किसी भी देश के लिए जंग जितने के गरेंजी नहीं होती लेकिन इसे जो मनोवे ग्यानिक बढ़त मिलती है उसका जवाब दुश्मन के पास नहीं होता अब सवाल यह है कि फरवरी 2022 में जब पुतिन ने यूकरेन के खिलाप युद्ध छेड़ा तब भी सेनिकों के भरती के जरूरत पड़ी रूसकी यूआ शक्ति ने फौज में जानिक लितत परता नहीं दिखाई यहां तक कि तस्वीरे आईं कि यूआ भरती के डर से देश छोड़ने लगे खुद को जखमी तक करने लगे खबर तो ये भी आई कि फौज की कमी पूरा करने के लिए पुति ने जेल में खायद अपराधियों तक को मोर्चे पर भेजा भाड़े के सैनिक भी बिदेशों से बुलाए गए चेचेचनिया के रमजान कादिरफ के आर्मी को इकठा किया गया तो पुतिन ने जो नया ऐलान किया है कि एक लाख असी हजार सैनिकों की भरती की जाएगी वो कहां से करेंगी क्योंकि इन सैनिकों को भले ही बाद में बैरक में भरा जाए लेकिन अभी तो उन्हें सीधे यूक्रेन के मोर्चे पर ही लगाया जाएगा जहां जखमी होने की आशंका है मारे जाने का डर है लंदन शहर पुतिन को लेकर इतना घबराया हुआ है कि आज की रात बहुत बीचैनी के साथ गुजरने वाली है बिचैन के विदेश मंत्री ने एक ऐसा बयान दे दिया है जिसने रूस की सेना को भड़का दिया है और अब सब को लग रहा है कि पुतिन पूरे बिचैन को बड़ी सजा दे सकता है 24 घंटों के अंदर युक्रेन युद पर ऐसे हालाद बन चुके हैं कि एक तरफ पुतिन है दूसरी तरफ नेटो है और अब बीच में वर्ल्ड वॉर के साथ परमाणू धमाके का खत्रा सताने लगा है और इस वक्त युउरप में युक्रेन के बाद लंदन दुनिया के नक्षे पर वो जगा बन गई है जहां परमाणू धमाके का सबसे बड़ा एपिसेंटर बनने का डर सताने लगा है नेटो खौफ में है क्योंकि आशंका है कि लंदन इस वक्त पुतिन का टार्गेट नंबर वन बन चुका है अगर परमाणू बम लंदन पर गिरा तो बिटेन की राजधानी का क्या हाल होगा लंदन के सेंटर में बम गिरने से तीन किलोमीटर बड़ा आग का गोला सब कुछ जला कर राक कर देगा रूस ने अगर लंदन पर मिसाइल दागी तो दावा किया गया है कि ये सिर्फ तीन मिनट के अंदर लंदन को दुनिया के नक्षे से मिटा देगी लंदन पर परमाणू हमला हुआ तो बिटेन की संसद धूल में तबदील हो जाएगी यहां प्रदान मंतरी का निवास सब कुछ खत्म हो जाएगा बकिंगम पैलेस से लेकर लंदन का इतिहासिक पुल जब सब डह जाएगा इस हमले में चार लाक से ज्यादा लोग पौरन मारे जाएगे जबकि नौ लाक की आबादी बुरी तरह जखमी हो जाएगी यानि उसके तीसरी डिगरी के जलने वाले जखम होंगे इन में से भी ज्यादा तर लोगों की कुछ देर बाद मौत हो जाएगी लंदन पर सबसे बड़ा खत्रा क्यूं अंडरा रहा है इसे समझने के लिए आपको युकरेन ले चलते हैं युकरेन के दूसरे सबसे बड़े शहर खारकीव में ये आग बता रही है कि पुतिन का गुस्सा पूरे युकरेन को जलाना चाहता है या पुतिन के हमले के बाद रेस्क्यू आपरेशन जारी है एक-एक जान को बचाने की कोशिश शल रही है हमला इतना खतरनाक था कि जलन्सकी के हाथ से युद्ध निकल चुका है ये बात बार-बार साबित हो रही है उनका एक-एक डिफेंस सिस्टम दम तोड़ता हुआ नजर आ रहा है जलन्सकी का दावा है कि पुतिन ने 24 घंटों के अंदर 128 गाइड़ बम से तबाही मचाई है यानि हर घंटे पुतिन पांट से ज्यादा बम युक्रेन पर फोड रहे है और यह हमले ज्यादतर खारकीव, सूमे और डोनेस्क में किये जा रहे है इस हमले में 30 लोग जखमी हुए है जिन में से 3 बच्चे भी है बताया जा रहा है कि रूच का एक गाइड़ बम खारकीव के आसमान को चीरते हुए इस बिल्डिंग पर आगिरा यह बात तो जेलेंस की भी पूछ रहे हैं कि उन्हें किस बात की सजा दी जा रही है जबकि युद्ध से तबाही का मंज़र रोज खौफनाक होता जा रहा है रूस और यूक्रेन दोनों अब एक दूसरे की बहुमन्स